नमस्कार, Sansad TV के इस खास कार्यक्रम Prashnkaal में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ प्रीति सिंह। इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको दिखाते हैं संसद में पूछे गए लिखित सवाल और उनके जवाब। प्रश्नकाल कार्यक्रम के जरिए हम Unstarred Questions यानी अतारांकित प्रश्नों की जानकारी आपको देते हैं। बजट सत्र के दूसरे चरण 14 मार्च से 8 April तक चला। इस दौरान आपने दोनों सदनों में महत्वपूर्ण विधायी कामकाज होते देखा, लेकिन कुछ ऐसे सवाल भी रहे जिसकी जानकारी आपको नहीं मिल पाई, क्योंकि ये प्रश्न लिखित पूछे गए और इनका जवाब भी लिखित ही दिया गया। इन प्रश्नों को अतारांकित प्रश्न कहा जाता है, जो लिखित तौर पर पूछे जाते हैं। अतारांकित प्रश्नों का सदन में मौखिक उत्तर नहीं मांगा जाता और इस पर कोई अनुपूरक प्रश्न भी नहीं पूछा जा सकता है। सत्र के दौरान रोजाना Rajya Sabha और Lok Sabha में सैकड़ों ऐसे सवाल जवाब होते हैं जो कहीं ना कहीं देश के आम नागरिक से जुड़े होते हैं, लेकिन ये लिखित पूछे जाते हैं, जवाब भी लिखित इनका दिया जाता है। आज के कार्यक्रम में हमने बजट सत्र के दूसरे चरण के दौरान पूछे गए महत्वपूर्ण अतारांकित प्रश्नों को शामिल किया है। हमारे कार्यक्रमों का फोकस ऐसे ही Unstarred Questions पर है। जो सवाल आपके दिमाग में चलते हैं, इस कार्यक्रम के जरिए उनका जवाब हम आप तक लेकर आए हैं। क्या है सरकार की योजनाएं, क्या प्लानिंग है, क्या कुछ सांसदों के सवाल रहे और सरकार ने इसके क्या जवाब दिए, ये तमाम चीजें हम विस्तार से Sansad TV की इस खास पेशकश के जरिए आपको दिखाएँगे। आज के कार्यक्रम में जो सवाल हमने लिए हैं वो बजट सत्र के दूसरे चरण से लिए गए हैं। आज के कार्यक्रम का जो पहला सवाल है वो जुड़ा है जघन्य अपराध से, और इस सवाल को पूछा है Lok Sabha सांसद मलूक नागर ने। उन्होंने गृहमंत्री से पूछा कि क्या सरकार देश में दिन प्रतिदिन बढ़ रहे जघन्य अपराधों को नियंत्रित करने और कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कोई कठोर कानून बनाने या मौजूदा कानूनों में महत्वपूर्ण संशोधन करने के लिए कोई नीति बना रही है? अगर हाँ, तो इस बारे में क्या जानकारी है? आगे अपने सवाल में उन्होंने पूछा कि सरकार ने इसे लेकर क्या कदम उठाए हैं। इस सवाल का जवाब गृह मंत्रालय में राज्य मंत्री अजय कुमार मिश्रा ने दिया। उन्होंने बताया कि गृह मंत्रालय के विभाग संबंधी संसदीय स्थायी समिति ने अपनी 146वीं रिपोर्ट में यह सिफारिश की थी कि देश की आपराधिक न्याय प्रणाली की व्यापक समीक्षा किए जाने की जरूरत है। इससे पहले संसदीय स्थायी समिति ने अपनी 111वीं और 128वीं रिपोर्ट में भी संबंधित अधिनियमों में टुकड़ों में संशोधन करने की बजाय संसद में एक व्यापक कानून लाकर देश के आपराधिक कानून में सुधार करने और इसे युक्ति संगत बनाने की आवश्यकता पर जोर दिया था। सभी को कम खर्च पर और जल्द न्याय प्रदान करने और एक जन केंद्रित विधिक ढांचे का निर्माण करने के लिए देश के आपराधिक कानूनों में व्यापक बदलाव करने के मद्देनजर सरकार ने सभी स्टेक होल्डरों के साथ परामर्श करके आपराधिक कानूनों, भारतीय दंड संहिता 1860, दंड प्रक्रिया संहिता 1973 और भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 में व्यापक संशोधनों के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी है।
गृह मंत्रालय ने आपराधिक कानूनों में व्यापक संशोधनों के संबंध में राज्यों के राज्यपालों, मुख्यमंत्रियों, संघ राज्य क्षेत्रों के उपराज्यपालों और प्रशासकों, भारत के माननीय मुख्य न्यायाधीश, विभिन्न उच्च न्यायालयों के माननीय मुख्य न्यायाधीशों, बार काउंसिल ऑफ इंडिया, विभिन्न राज्यों की बार काउंसिलों, विश्वविद्यालयों, विधि संस्थानों और सभी संसद सदस्यों से भी सुझाव मांगे हैं। सरकार सभी स्टेक होल्डरों से मिले सुझाव को ध्यान में रखते हुए एक व्यापक कानून लाने के लिए प्रतिबद्ध है। और अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इस सवाल को पूछा है लोकसभा सांसद प्रवेश साहिब सिंह वर्मा ने। ये सवाल जुड़ा है विदेशियों के अवैध रूप से देश में रहने से। उन्होंने अपना सवाल गृह मंत्री से पूछा और अपने सवाल में उन्होंने पूछा कि क्या सरकार को ये जानकारी है कि विदेशी अपने वीजा की अवधि समाप्त होने के बाद भी देश में रह रहे हैं? अगर हाँ तो पिछले तीन साल के दौरान का ब्यौरा क्या है? आगे अपने सवाल में उन्होंने पूछा कि क्या उस अवधि के दौरान समाप्त हो चुके वीजा पर देश में रहने वाले ऐसे विदेशियों को किसी राष्ट्र विरोधी, असामाजिक या आपराधिक गतिविधियों में लिप्त पाया गया है? अगर हाँ तो इस बारे में क्या जानकारी है? इसके अलावा अपने सवाल में उन्होंने पूछा कि इस संबंध में सरकार द्वारा क्या उपाय किए गए और क्या उपाय करने के प्रस्ताव हैं। इस सवाल का जवाब दिया गृह मंत्रालय में राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने। उन्होंने बताया कि 30 मार्च 2022 को डेटाबेस में उपलब्ध जानकारी के अनुसार पिछले तीन वर्षों के दौरान अपने वीजा की समाप्ति के बाद देश में विदेशी नागरिक रहने के मामले सामने आए हैं। 2019 में चौवन हजार पाँच सौ छिहत्तर मामले आए, 2020 में चालीस हजार दो सौ उनतालीस मामले, जबकि 2021 में पच्चीस हजार एक सौ तैंतालीस मामले सामने आए। 2019 के पूर्व से और 31 दिसंबर 2021 तक वीजा अवधि समाप्त होने के बाद भी रह रहे विदेशियों की संख्या तीन लाख तिरानवे हजार चार सौ इकतीस है। अवैध रूप से रहने वाले विदेशी नागरिकों की पहचान करने और निर्वासित करने के लिए विदेशी अधिनियम 1946 की धारा तीन दो सी के तहत केंद्र सरकार में निहित शक्तियों को राज्य सरकारों, संघ शासित क्षेत्र प्रशासनों और आप्रवासन ब्यूरो को भी सौंपी गई है। गृह मंत्रालय ने सभी राज्य सरकारों और संघ शासित क्षेत्र के प्रशासनों को सलाह दी है कि वो अवैध प्रवासियों की पहचान करने के लिए जल्द कदम उठाएँ और सभी कानून प्रवर्तन और खुफिया एजेंसियों को संवेदनशील बनाएँ। विदेशी अधिनियम 1946 के तहत कानूनी कार्रवाई भी हर मामले के गुणदोष के आधार पर की जाती है, जिसमें भारत से निर्वासन सुनिश्चित करने के बाद विदेशियों के नामों को ब्लैकलिस्ट में रखना भी शामिल है। इसके अलावा कानून प्रवर्तन एजेंसियां भारत में वीजा अवधि से अधिक समय तक रहने वाले विदेशियों पर अवरोध और चौकसी बरतती हैं और राष्ट्र विरोधी, असामाजिक या किसी भी आपराधिक गतिविधियों पर कानून के अनुसार कार्रवाई करती हैं।
कार्यक्रम में अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और ये जुड़ा है मुद्रा योजना के जरिए महिलाओं को क्या मिला, इससे संबंधित जानकारी से। उन्हें कितना फायदा हुआ, कितना ऋण मिला, ये भी इस सवाल के जरिए पूछा गया। इस सवाल को पूछा Rajya Sabha सांसद सरोज पांडे ने। उन्होंने वित्त मंत्री से जानना चाहा कि मुद्रा योजना के लागू होने के बाद आज की स्थिति तक कितना मुद्रा ऋण वितरित किया जा चुका है और इस ऋण के रूप में कुल कितना वित्तीय आवंटन किया गया है और इस ऋण में से महिलाओं को वितरित किए गए ऋण का ब्यौरा क्या है। इस सवाल का जवाब वित्त मंत्रालय में राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ ने दिया। उन्होंने बताया कि पीएमएमवाई यानी प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत सूक्ष्म लघु कारोबारी इकाइयों को विनिर्माण, व्यापार, सेवा जैसे क्षेत्रों में आय बढ़ाने और कृषि संबंधित गतिविधियों के लिए 10 लाख रुपए तक के ऋण प्रदान किए जाते हैं। मुद्रा पोर्टल पर अपलोड किए गए आंकड़ों के अनुसार अप्रैल 2015 में योजना का शुभारंभ किए जाने से लेकर 25 फरवरी 2022 तक पीएमएमवाई के तहत 18.19 लाख करोड़ रुपए की स्वीकृत राशि के 33 करोड़ से ज्यादा ऋण दिए जा चुके हैं। इनमें से 17.67 लाख रुपए की राशि वितरित की गई। इनमें 8 लाख करोड़ रुपए की स्वीकृत राशि के 23 करोड़ से अधिक ऋण महिला उधारकर्ताओं को दिए गए हैं, जिनमें 7.65 लाख करोड़ रुपए की राशि वितरित की गई है और यह आंकड़ा योजना के तहत दिए गए कुल ऋणों का अड़सठ प्रतिशत और वितरित राशि का चौवालीस प्रतिशत है। तो महिलाओं से जुड़े सवाल को हमने अभी देखा और देखा कि कैसे मुद्रा योजना के जरिए महिलाओं को मजबूती मिली है। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। इस सवाल को पूछा है Lok Sabha सांसद महेंद्र सिंह सोलंकी ने। उन्होंने सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री से पूछा कि वर्तमान में वरिष्ठ नागरिकों की जनसंख्या का प्रतिशत कितना है और 2036 में वरिष्ठ नागरिकों की अनुमानित जनसंख्या का ब्यौरा क्या है। आगे उन्होंने अपने सवाल में पूछा कि क्या सरकार ने देश में वरिष्ठ नागरिकों के पोषण स्तर की निगरानी की है, अगर हाँ तो इस बारे में क्या जानकारी है। साथ ही उन्होंने पूछा कि सरकार द्वारा नोट की गई कोई कमियों की भी जानकारी है तो वो साझा की जाए। साथ ही अपने सवाल में उन्होंने ये भी जानना चाहा कि क्या सरकार का मानना है कि हस्तक्षेपों के माध्यम से वरिष्ठ नागरिकों की पोषण स्थिति में सुधार से उनकी बढ़ती उम्र को देखते हुए रोगों के प्रति उनकी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने में मदद मिलेगी, अगर हाँ तो उस पर क्या कार्रवाई की गई है। साथ ही उन्होंने पूछा कि क्या सरकार का वरिष्ठ नागरिकों के पोषण स्तर को मजबूत करने के उद्देश्य से कोई योजना शुरू करने का विचार है, अगर हाँ तो इसका ब्यौरा भी उन्होंने मांगा है। इस सवाल का जवाब सामाजिक न्याय और अधिकारिता राज्य मंत्री सुश्री प्रतिमा भौमिक ने दिया। उन्होंने बताया कि जनगणना 2011 के अनुसार वरिष्ठ नागरिकों की संख्या कुल जनसंख्या की 8.4 प्रतिशत थी। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा तैयार की गई तकनीकी समूह की जनसंख्या पूर्वानुमान रिपोर्ट जुलाई 2020 में वर्ष 2021 में वरिष्ठ नागरिकों की जनसंख्या 13.75 करोड़ है, जो कुल जनसंख्या का 10.1 प्रतिशत है। और 2036 में 22.74 करोड़ होने का भी पूर्वानुमान लगाया गया है, जो कुल जनसंख्या का 14.9 प्रतिशत होगा। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की longitude ageing study in India wave 2017-18 report में देश में वरिष्ठ नागरिकों के पोषण स्तर का आकलन किया गया है और इस रिपोर्ट में यह बताया गया है कि भारत में 60 वर्ष और उससे अधिक आयु वर्ग के बुजुर्गों में से एक चौथाई से ज्यादा व्यक्तियों का वजन कम है। यह आंकड़ा 27 प्रतिशत है और एक दशमलव पांच बुजुर्गों का जो वजन है वो अधिक है। बुजुर्गों में मोटापे का आंकड़ा 22 प्रतिशत है, जो दिखाता है कि भारत में बुजुर्गों में अल्प पोषण और अति पोषण का दुगना बोझ है। बुजुर्गों और उनके परिवार के सदस्यों के बीच जागरूकता पैदा करने के मकसद के लिए स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने एनपीएसईई यानी राष्ट्रीय बुजुर्ग स्वास्थ्य देखरेख कार्यक्रम के तहत बुजुर्गों के आयु समूह में पोषण संबंधी पहलुओं से जुड़ी सूचना, शिक्षा और संचार सामग्री भी विकसित की है और उसे तमाम राज्यों के साथ साझा किया गया है। इसके अलावा अपने जवाब में उन्होंने ये भी बताया कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय एकीकृत वरिष्ठ नागरिक कार्यक्रम संबंधी स्कीम पहले से चला रहा है। इसके तहत एनजीओ, स्वयंसेवी संगठनों जैसी एजेंसियों को वरिष्ठ नागरिकों गृहों, सतत देखभाल गृहों के संचालन और रखरखाव के लिए अनुदान सहायता भी दी जाती है और इन गृहों में रहने वाले निराश्रित वरिष्ठ नागरिकों को पोषण, आवास, स्वास्थ्य देखभाल, वस्त्र, मनोरंजन जैसी सुविधाएं स्वस्थ वृद्धावस्था के लिए प्रदान की जाती हैं। अगला सवाल है, इसे पूछा है Rajya Sabha सांसद जोस के मणि ने। ये सवाल केंद्र और राज्यों से जुड़ा है, दोनों के आपसी संबंधों से जुड़ा है, देश के संघीय ढांचे से भी ये सवाल जुड़ता है। और सवाल ये है कि राज्यों को जीएसटी मुआवजा क्या दिया गया, इससे जुड़ा सवाल है ये। Rajya Sabha सांसद जोस के मणि ने वित्त मंत्री से पूछा कि क्या सरकार की राज्यों और पांच वर्षों तक जीएसटी यानी माल और सेवा कर मुआवजा देने की कोई योजना का प्रस्ताव है? अगर हाँ तो इसे लेकर जानकारी उन्होंने मांगी। अगर नहीं तो क्या सरकार की 2022 में जीएसटी मुआवजा अवधि की समाप्ति के कारण होने वाले वित्तीय अवरोधों पर काबू पाने के लिए राज्यों की उधार लेने की सीमा को बिना किसी शर्त के बढ़ाकर जीएसडीपी यानी सकल राज्य घरेलू उत्पाद का पांच प्रतिशत करने की कोई योजना है? इस सवाल का जवाब वित्त मंत्रालय में राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने दिया। उन्होंने बताया कि संविधान 101वां संशोधन अधिनियम 2016 की धारा 18 के अनुसार संसद विधि द्वारा माल और सेवा कर परिषद की सिफारिश पर राज्यों को जीएसटी के लागू होने की तारीख से पांच वर्ष की अवधि के लिए माल और सेवा कर के लागू होने के कारण होने वाली राजस्व हानि के लिए क्षतिपूर्ति प्रदान करेगी। संक्रमण अवधि के दौरान राज्यों के राजस्व को 2015-16 के आधार वर्ष के राजस्व की तुलना में चौदह प्रतिशत चौदह प्रतिशत की दर से संरक्षित किया जाता है।
केंद्र सरकार संवैधानिक उपबंध के अनुसार राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों को पांच वर्ष के लिए जीएसटी क्षतिपूर्ति देने के लिए प्रतिबद्ध है। राज्यों की उधार लेने की सीमा को बिना किसी शर्त जीएसडीपी यानी सकल राज्य घरेलू उत्पाद के पांच प्रतिशत करने की कोई योजना विचाराधीन नहीं है। अगला सवाल पूछा है Rajya Sabha सांसद तिरुचि शिवा ने। यह सवाल जुड़ा है नैनो यूरिया के उपयोग से। अपने सवाल में उन्होंने रसायन और उर्वरक मंत्री से यह पूछा कि क्या सरकार ने नैनो यूरिया उर्वरक के उपयोग को बढ़ावा दिया है? अगर हाँ तो इसके प्रभाव सहित क्या जानकारी है? इसके अलावा अपने सवाल में उन्होंने पूछा कि क्या सरकार ने उन क्षेत्रों में उर्वरक के प्रभावों का आकलन किया है जहां इसका उपयोग हो रहा है? अगर हाँ तो इस बारे में भी उन्होंने जानकारी मांगी है। इस सवाल का जवाब रसायन और उर्वरक मंत्रालय में राज्य मंत्री भगवंत खूबा ने दिया। उन्होंने बताया कि इफ्को ने नैनो प्रौद्योगिकी आधारित नैनो यूरिया उर्वरक विकसित किया है, जिसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के विभिन्न संस्थानों, राज्य कृषि विश्वविद्यालयों में किए गए प्रारंभिक प्रायोगिक परीक्षणों के आधार पर उर्वरक नियंत्रण आदेश में शामिल किया गया है। नैनो यूरिया का प्रयोग किसानों के लिए कम लागत में अधिक लाभदायक साबित हो रहा है। फसलों में नाइट्रोजन उपभोग की क्षमता बढ़ने से उपज और गुणवत्ता में सुधार होने के साथ ही किसानों की आमदनी भी बढ़ रही है। दानेदार यूरिया से नैनो का रेट कम, रिजल्ट ज्यादा है। तरल रूप में होने के कारण इसके छिड़काव से पौधे 70 से 80 प्रतिशत तक यूरिया का उपभोग कर लेते हैं। इससे नैनो यूरिया का प्रयोग कम लागत में अधिक लाभ देने में सक्षम है। नैनो उर्वरक के प्रयोग का जागरूकता शिविरों, वेबिनार, नुक्कड़ नाटक, खेतों पर प्रस्तुतियां, किसान सम्मेलनों और क्षेत्रीय भाषाओं में फिल्मों जैसे जरियों से किया जा रहा है और इससे इसका प्रचार प्रसार हो रहा है। उर्वरक विभाग ने नैनो यूरिया के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए नैनो यूरिया पर एक चलचित्र अंग्रेजी, हिंदी और चार अन्य क्षेत्रीय भाषाओं में भी तैयार किए हैं। अगला सवाल पूछा है Lok Sabha सांसद जसकौर मीणा ने। उन्होंने डिजिटल कृषि मिशन को लेकर सवाल किया और कृषि और किसान कल्याण मंत्री से पूछा कि डिजिटल कृषि मिशन की विशेषताएं क्या हैं, मिशन के लिए अनुमानित राशि क्या है, मिशन के निर्धारित लक्ष्य क्या हैं और इसके तहत कितने राज्यों को शामिल किया गया है। साथ ही उन्होंने जानना चाहा कि सरकार इस संबंध में समझौता ज्ञापन पर आ, क्या हस्ताक्षर किए हैं, अगर हाँ तो इसकी भी जानकारी उन्होंने मांगी है। इस सवाल को का जवाब कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने दिया और उन्होंने बताया कि डिजिटल कृषि मिशन को अभी अंतिम रूप दिया जाना है। डिजिटल कृषि के तहत गतिविधियां की जा रही हैं। इनमें विभाग ने एक उच्च स्तरीय कार्यबल का गठन किया है जो India digital ecosystem of agriculture report को अंतिम रूप देने की प्रक्रिया में है। इस कार्यबल ने विषय विशेषज्ञों, किसानों, कृषक उत्पादन संगठनों और आम जनता से राय मांगी गई।
और उन पर विचार भी किया गया। इसके आधार पर विभाग देश में एग्रीस्टैक बनाने के लिए एक संरचना को अंतिम रूप देने की प्रक्रिया में है, जो देश में किसानों की आय बढ़ाने और कृषि क्षेत्र की दक्षता में सुधार करने की दिशा में प्रभावी ढंग से योगदान की दृष्टि से डिजिटल प्रौद्योगिकियों का लाभ उठाने वाले अभिनव कृषि केंद्रित समाधान तैयार करने के लिए नींव के रूप में काम करेगा। इसे अंतिम रूप दिए जाने के बाद ये किसानों की आय बढ़ाने और कृषि क्षेत्र की दक्षता में सुधार करने की दिशा में प्रभावी ढंग से योगदान करने के लिए टेक्नोलॉजी का फायदा उठाने वाले नए जो अभिनव कृषि केंद्रित समाधान है उन्हें तैयार करने के लिए नींव के तौर पर काम कर सकता है। और इस बारे में अग्रणी टेक्नोलॉजी, कृषि टेक्नोलॉजी यानी कृषि जो टेक्नोलॉजी है उससे जुड़ी हुई बातें, स्टार्टअप कंपनियों की पहचान भी की गई थी और उन्हें भारत सरकार के सहयोग करने और चुनिंदा जिला गांव के आंकड़ों के आधार पर प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट्स विकसित करने के लिए आमंत्रित किया गया था। विभाग की वेबसाइट के माध्यम से सार्वजनिक सूचना जारी की गई थी, जिसमें समझौता ज्ञापन के लिए प्रस्ताव आमंत्रित किए गए थे। कंपनियों को विशुद्ध रूप से प्रो बोनो आधार पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करने और पीओसी विकसित करने के लिए आमंत्रित किया गया था। ये पीओसी एग्रीस्टैक और सेवा और समाधानों के उपयोगों को समझने में मदद करेंगे, जिन्हें उपलब्ध आंकड़ों का उपयोग करके बनाया जा सकता है। कृषि दिशा निर्देशों में राष्ट्रीय ई गवर्नेंस योजना के तहत निधियों को राज्यों को आधुनिक सूचना प्रौद्योगिकियों जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और machine learning, blockchain technology, internet of things, robotics आदि के उपयोग वाली परियोजनाओं के लिए और राज्यों द्वारा पहले से विकसित वेब और मोबाइल एप्लीकेशन का डिजिटल टेक्नोलॉजी का उपयोग करके विकसित किए जाने वाले मंच के लिए जारी की जाती है। किसान सुविधा सहित विभिन्न मोबाइल एप्लीकेशन भी विकसित की गई हैं ताकि किसानों को महत्वपूर्ण मापदंडों जैसे मौसम, बाजार मूल्य, पादप सुरक्षा, कृषि सलाह, मौसम संबंधी आदान डीलर, मृदा स्वास्थ्य कार्ड, शीतागार और गोदाम, मृदा परीक्षण प्रयोगशालाओं और पशु चिकित्सा केंद्र और निदान प्रयोगशालाओं, फसल बीमा प्रीमियम कैलकुलेटर और सरकारी योजनाओं के प्रसार की सुविधा प्रदान की जा सके। अगला सवाल जुड़ा है फार्मा कंपनियों द्वारा अपनाए जा रहे अनैतिक तरीकों से। इस सवाल को पूछा Rajya Sabha सांसद बृजलाल ने। उन्होंने रसायन और उर्वरक मंत्री से पूछा कि क्या सरकार को फार्मा कंपनियों द्वारा दवाइयों की बिक्री को बढ़ाने के लिए विपणन के अनैतिक तरीकों को अपनाने और चिकित्सकों को प्रलोभन देने जैसी मिलीभगत की जानकारी है? अगर हाँ, तो इस बारे में उन्होंने जानकारी मांगी और इस प्रकार के अनैतिक तरीकों और मिलीभगत को रोकने के लिए सरकार ने क्या-क्या कदम उठाए हैं इस बारे में पूछा और क्या सरकार इस संबंध में कानून बनाने पर भी विचार कर रही है और इसके कब तक लागू होने की संभावना है।
इस सवाल का जवाब रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री भगवंत खुबा ने दिया। उन्होंने बताया कि विभाग ने 1 जनवरी 2015 से यूसीपीएमपी यानी समान औषधि विपणन प्रथा संहिता तैयार की है, जो औषध कंपनियों द्वारा अपनाई जाने वाली एक स्वैच्छिक संहिता है। इसके तहत औषध और चिकित्सा उपकरण कंपनियों के सभी संगठनों को औषध कंपनी के खिलाफ मिली शिकायतों की जांच करने के लिए समितियों जैसे कि ई सी पी एम पी यानी ethics committee for pharma marketing practice और ए ई सी पी एम पी यानी apex ethics committee for pharma marketing practice का गठन करना होगा। और विभाग के तहत एनपीपीए यानी राष्ट्रीय औषध मूल्य निर्धारण प्राधिकरण को इस संबंध में तीन महीने में रिपोर्ट भेजने के अलावा इस तरह की शिकायतों पर की गई कार्रवाई को अपनी वेबसाइटों पर भी दिखाना होगा। एनपीपीए ने यूसीपीएमपी के पैरा एट के अनुसार तिमाही विवरणी पेश करने के लिए एक प्रोफार्मा भी तैयार किया। इसे 24 जुलाई 2021 को हर तिमाही के आखिर में ईमेल के जरिए 30 दिनों के भीतर एनपीपीए को प्रस्तुत करने के लिए संगठनों को प्रचालित भी किया गया है। इसके अलावा विभाग और एनपीपीए ने विभिन्न मामलों में स्वैच्छिक संहिता के लागू करने की समीक्षा की। साथ ही भारतीय चिकित्सा परिषद अधिनियम 1956 के तहत गठित भारतीय चिकित्सा परिषद विनियम 2002 चिकित्सकों और औषध और संबद्ध स्वास्थ्य क्षेत्र के उद्योग के साथ उनके संबंध में डॉक्टरों के पेशेवर संघ के लिए संहिता प्रदान करता है। अगला सवाल जुड़ा है ऑक्सीजन संयंत्रों की स्थिति से। इस सवाल को पूछा Rajya Sabha सांसद जोस के मणि ने। उन्होंने स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय से पूछा कि क्या सरकार के पास मार्च 2020 तक संसद सरकार द्वारा स्वीकृत किए गए ऑक्सीजन संयंत्रों के परिचालन की स्थिति संबंधी आंकड़े उपलब्ध हैं? अगर हाँ तो इस बारे में क्या जानकारी है? इस सवाल का जवाब स्वास्थ्य और परिवार कल्याण राज्य मंत्री डॉक्टर भारती प्रवीण पवार ने दिया। उन्होंने बताया कि भारत सरकार ने एक हजार पांच सौ इकसठ पीएसए यानी प्रेशर स्विंग एड्जॉर्प्शन ऑक्सीजन उत्पाद संयंत्रों को मंजूरी दी है। इनमें 1225 ऐसे पीएसए संयंत्र शामिल हैं जिन्हें देश में हर जिले में पीएमकेएस फंड के तहत स्थापित और चालू किया गया। इसके अलावा 336 पीएसए संयंत्र पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय, विद्युत मंत्रालय, कोयला मंत्रालय, रेल मंत्रालय जैसे सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रमों द्वारा स्थापित किए गए हैं। अब तक 1561 में से 1542 पीएसए संयंत्रों को चालू किया जा चुका है, यानी चालू हो चुके हैं। Sansad TV के इस खास कार्यक्रम प्रश्नकाल में फिलहाल इतना ही। आप इस कार्यक्रम को हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं और अपनी राय और सुझाव हमारे साथ साझा कर सकते हैं। अपना अच्छे से ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।